नमस्ते फ्रेंड्स, welcome to my रसोई। मैं हूँ सोनल। आज हम बनाएँगे लौकी के कोफ्ते। इसके लिए मैंने एक हाफ लौकी ली है और इसका छिलका भी निकाल दिया है और इसे हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करके अब इसका जो एक्सेस पानी है वो निकाल देंगे और इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर इसका पानी हम नहीं निकालेंगे तो हमारे कोफ्ते अच्छे से नहीं बनेंगे और कोफ्ते टूट जाएँगे। तो अब इसमें हम डाल देंगे Rice flour यानी कि चावल का आटा। इससे बाइंडिंग भी अच्छी आती है। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन आटा। हम बाकी का आटा साइड में रखेंगे, अगर बाद में ज़रूरत हो तो उसे ऐड कर लेंगे। तो अब इसमें डाल देंगे Ajwain और हम डाल देंगे काश्मीरी Red Chilli pwd और इसमें ऐड कर लेंगे हम Haldi pwd और मैं इसमें डाल रही हूँ चॉप धनिया पत्ता। इससे इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है। और डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और moin के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच तेल के। अब इस सारे मिक्सचर को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक आटे में तैयार करना है। देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद ये आटा कुछ इस तरह से तैयार हो जाएगा। पर ये आटा मुझे अभी भी थोड़ा गीला लग रहा है, तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ जो बाकी का बचा हुआ बेसन आटा था वो इसमें ऐड कर लेंगे। बस इसी तरह से आटा तैयार कर लेंगे। तो ये अभी परफेक्ट हो गया है। तो मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने रख दिया था। तेल गरम हो गया है। तो अब इस तरह से सारे कोफ्ते को हम इसमें ड्रॉप कर देंगे। आप चाहे तो इसे एक राउंड शेप भी दे सकते हैं या फिर इस आटे को इस तरह से आप तेल में छोड़ दें तो ये शेप भी बहुत ही अच्छा लगता है। बस इसे अभी तीन से चार मिनट तक ऐसे ही पकने दें। बाद में इसे धीरे से हम पलट पलट लेंगे। जब तीन से चार मिनट हो जाए तो देखिए ये नीचे की साइड से अच्छे से पक गया है। तो अब धीरे धीरे करके सारे कोफ्ते को हम अच्छे से पलट लेंगे। देखिए चार से पाँच मिनट के बाद ये अच्छे से हाफ पक गए हैं। इसे और थोड़ा दो मिनट पकाने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। देखिए सारे कोफ्ते अच्छे से पक गए हैं और अंदर से बिल्कुल कच्चे नहीं हैं। तो अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से सेकंड बैच भी मैं तैयार कर लूँगी। देखिए कोफ्ते अच्छे से क्रिस्पी भी बन गए हैं। तो अब इसका जो gravy है उसकी तैयारी करते हैं। मैंने लिया है प्याज, टमाटर, Ginger garlic paste और एक पैन में मैंने डाल दिया है तेल। इसमें मैंने डाल दिया है हींग, जीरा, Tejpata और थोड़ा मसाला लेके मैंने इसमें डाल दिया है हल्दी और इसमें डाल दूँगी काश्मीरी Red Chilli pwd और इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। इस मसाले को हमें अच्छे से भून लेना है। दो से तीन मिनट तक इसे इसी तरह से हम पका लेंगे।
जब ये अच्छे से पक जाए तो इसमें जो बाकी का जो हमारा पेस्ट है, उसमें हम इसमें डाल देंगे। बस इसे भी हमें पाँच से छः मिनट तक अच्छे से पकने देना है, ताकि जो प्याज का कच्चापन है वो निकल जाए। अब इसमें डाल देंगे Ginger garlic paste और इसे भी अभी चार से पाँच मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। देखिए, अच्छे से मसाला पक गया है अब हमारा। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो आपको gravy कितनी थिक या थिन चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जब हम कोफ्ते डालेंगे तो ये gravy थोड़ी सी थिक हो जाएगी। तो आप इसमें डाल देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। अब मैं gravy में डाल रही हूँ थोड़ी सी घर की मलाई, यह है फ्रेश क्रीम। तो ये है मैंने टे 1 टेबल स्पून मलाई लिया है। इससे जो gravy है वो बहुत ही टेस्टी और अच्छी लगती है। देखिए ये gravy बिल्कुल तैयार हो गई है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो मैंने एक सर्विंग प्लेट में कोफ्ते को रख दिया है। अब इस कोफ्ते के ऊपर जो हमारा gravy है वो बिल्कुल ही गर्म है और इसके ऊपर हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। देखिए gravy भी बहुत ही टेस्टी लगती है और ये जो कोफ्ते हैं वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप इस कोफ्ते को ज़रूर ट्राई कीजिए और आपकी फैमिली के साथ इसे ज़रूर एंजॉय कीजिए। And do keep watching my channel. Thank you.